गाईद आज हम इमोजी से इंडियन सिटीज के नाम गेस करेंगे और देखते हैं आज तुम लोग कितने गेस कर पाते हो इसमें काफी सारे टॉफ भी हैं और काफी इजी भी हैं तुम लोगों को ग्रेड भी मिलेगा एबी सी में से तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो चलो ये पहला इमोजी देखो और मुझे कमेंट में सिटी का नाम बताओ ये काफी पॉपुलर सिटी है मैं यहां गया नहीं हूँ लेकिन मुझे जाने का बहुत मन है यह सिटी जिस स्टेट में है वह ग्रिनरी के लिए जाना जाता है तो भाई अब इतने हिंड के पात तो तुम लोग को ऐसे ही समझ आ गया होगा तो फटा फट नीचे कमेंट करो लगता है सभी लोगों ने सही आंसर कमेंट कर दिया था पहला वाला मून है यानि की चान है और दूसरा आई और तीसरा एक बहुत ही अच्छा सा हाउज यानि की घर है तीनों को मिलाने पर बनता है चंडीगर चंडीगर या जो पंजाब में है पंजाब जो की गिरिनरी के लिए फेमस है क्या तुम लोगों ने कमेंट कर दिया था तो चलो अब सेकेंड वाला देखते है या भी बहुत ही सिंपल है मैं इस में हिंट में क्या कि पहले वाले को इंगलिस में सुचो तेकेंड वाला तो इजी है तो जल्दी से इस्ता अंजर कमेंट करो लगता है सब लोगों ने कमेंट कर ही दिया है क्योंकि या पूर पूर सुनते हैं सब लोग सोचने लगते हैं कि या कौन ता पूर हो सकता है दुर्गापूर या रामपूर लेकिन या क्या है हस्त में तो पैसा जिसे इंगलिस में हम लोग काते है मनी तो यहां क्या बन गया मनीपूर मनीपूर यस मनीपूर हमारे नौर्थ इस्ट में है मड़ी पूर तुम लोगों ने यह वेगेस कर लिया था क्या बात है यार रखता है तुम लोगों ने दूसरा भी कमेंट कर दिया था तुम सबके दो दो पॉइंट सबके हो गए होंगे तो चलो हम लो तीसरा इमोजी देखते हैं यह अपनी इंडिया की सबसे पॉपलर सिटीज में से एक है यह क्यों पॉपलर है अगर यह मैंने बटा दिया तो मैं क्या ही बोलू यहां पे चलो दो चीज है जो बहुत फिमस है अले बारे के बारे में तो मैं नहीं पताऊंगा क्योंकि वब वर्ल्ड के मस है लेकिन दूसरा वाला है पागल खाना यस जो तुम लोगों ने सुना ही होगा तो फटा फट कॉमेंट करो लगता है तुम लोगों ने कॉमेंट कर दिया होगा क्योंकि यह है आग और यह है रा दोनों को मिला दे तो आगरा बनेगा और आगरा में ही वर्ल्ड फेमस चीज है जो दाज महले तो चलो फिर अगला वाला देखते है इसमें मैं क्या हिंट दू तुम लोगों को ज्यादा हिंट मैं देना नहीं चाहता लेकिन यह सिटी साउथ में है बस अब तो बहुत ही सिंपल हो गया इतना हिंट के बाद जल्दी से सोचो और फटाफट कोमेंट करो यह भी तुम लोगों ने कोमेंट कर दिया होगा पहला वाला है चेन और दूस्का वाला है नाई तो मिना देने पर बन जाएगा चेन नाई चेन नहीं अपनु साउट की चिटी क्या यह भी तुम लोगों ने गेस कर दिया था तो चलो तुम लोगों वाला भी केस कर लो यह तो इमोजी देखकर ही समझ में आ रहा होगा यह इंडिया का हार्ट है यह मैंने तो इसका आंसर बता ही दिया तो बस अब तुम सब तुरंट कॉमेंट करो कॉमेंट किया ही होगा क्योंकि यह पहला वाला दिन है और दूसरा वाला आई है तो दोनों को मिला दे तो बनेगा दिल्ली या इंडिया का हार्ट है यानि इंडिया का कापिटल है दिल्ली या भी तुम लोगों ने गेज कर दिया था चलो फिस देख्ट वाला इमोजी देखते हैं जो बहुत ही नॉर्मल है तुम लोगों के लिए इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ सकता है पहला वाला मैंने थोड़ा सा टफ रखा है क्योंकि दूसरा वाला इमोजी बहुत ही सिंपल है हर्ष्ट वाले इमोजी के लिए थोड़ा सा सोच लो तुम लो होटल का एक और वर्ड होता है जिसे क्या कहते हैं वो थोड़ा सोचो और दिमाग लगा और बटा दो कॉमेंट में क्या तुम लोगों ने कॉमेंट कर दिया था होटल को हम लोग इन भी कहते है आई डवल एन यस और ये तो दर्वाजा है यानि की तोर जो मिला देने पर बन गया इंडॉर यस गाइज इंडॉर जो मत प्रदेश में है क्या तुम दोगों ने यह भी गेस कर दिया था तो चलो फिर एक और मोजी देखते हैं रख्षे सेमर सिटी में से एक है जिसे हम लोग गेस कर लेते हैं यहां पर जीदी का राज चलता है यस गाइज अब तो इतना बड़ा हिंद देने के बार तो जटपट से सब का कॉमेंट में आंसर आ जाना चाहिए पिर जली से नीच के कॉमेंट में बता दो देखो पहला वाला क्या है एक फोल यानि कॉल इस पर बात होती है और दूसरा कैंटी से कट कर रहा है तो कट और यह है एक तो क्या हो गया मिलाने पे पोल कता यास कोलकटा यहाँ पर दिदी का राच चल्का है ममता दिदी का क्या अपिन लोगों ने यह भी गज़ कर लिया था तो चलो फिर इसी बात पे एक और सिरी का नाम गेश करो यह बहुत सिंपर रखा है मैंने यह भी पूर से ही है तो पटा पट से इस पूर का नाम भी बता दो फस्ट वाले इमोजी पे थोड़ा दिमाग लगाओ हिंदी में नाम सोचो और कॉमेंट में बता दो क्या तुम लोगों ने कॉमेंट कर दिया था बहुत लोगों ने सापपूर सोचा होगा लेकिन इसे हम लोग नाग भी कहते हैं और यह है पूर तो दोनों को मिला दे तो बनेगा नागपूर यस गाइज नागपूर जो अपनी औरन सिटी के नाम से जानी जाती है ऐसे मज़दार वीडियो के लिए चैनल को सस्क्राइब करें